अब राशनल नंबर को डेसिमल में कैसे बनाया जाता है यह हम इसमें देखेंगे इसके लिए एक एक एक्जामबल हमने लिखा है एक्सपेस 15 बाइफ 4 ऐस डेसिमल नंबर 15 बाइफ 4 को डेसिमल नंबर में कैसे कनवर्ड करेंगे उसके लिए हमें लांग डिविजन मेथाड यूस करनी पड़ेगी लांग डिविजन मेथाड में 15 डिवाड़े वाइफ 4 अब 4 से हमें डिवाइड करना है 15 को 4 3 0 12 5 में से 3 गए 2 गए तो 3 अब 4 और 3 3 को 4 से डिवाइड नहीं होता है तो हमें यहाँ पे पॉइंट लगाना पड़ेगा एक जीरो हम नीचे आड़ करेंगे अब फिर से 4 का डेबल आप बोल सकते हो 4 6,000 4 7,028 divided by minus 2 रहेगा यहाँ पे 0 आएगा अब फिर से 4 और 2 यह 2 फिर से छोटा है फिर से हम एक 0 यहाँ पे लगा देंगे तो 20 हो जाएंगे अब 4 के डेबल में 20 4 5s are 20 that is and then subtract 00 we have completely divide the number अब इस प्रकार से हमने इसको पूरी तरह से divide कर दिया और हमारा जो answer है 15 divided by 4 is equal to 3.75 यह हमने decimal में निकाला इस प्रकार से long division method use करके हम decimal में answer निकाल सकते हैं यह एक example हुआ अभी और एक example लेके हम इसको conclude करते हैं कोई भी एक example लेलो example 2 20 divided by 3 अब इसको decimal में convert करना है 20 divided by 3 long division method use करो 3 6 तर 18 minus करो 2 रहेगा then 2 is smaller than 3 then we get a point and put a 0 on 2 then 3 6 तर 4 again 18 again 2 then 0 then again 6 again 18 and the process is continuously running it means that in this division 20 divided by 3 the decimal number is 6.66 it is continuously going because remainder is every time having 2 हर बार यहां पे 2 remainder आपको मिलेगा इसका मतलब 6.666 इसको इस प्रकार से लिखा जाता है 6.6 बार इस बार का में नहीं होता है यह process continuous चलने वाली है इसलिए यहां पर एक बार लगाया जाएगा तो 6.6 बार is the decimal answer of this rational number मित्रो आ वीडियो तमने केवो लागयो तेनो अचुकती प्रतिशाद आपो तेम बज वीडियो ने लाइक करो अने तमारा ग्रूप मा शेर करो कच्छवा.com नी चैनल जरूरती सब्सक्राइब करो आ कोर्स खरीदवा माटे तमे नीचेनी लिंक अथवा पच्छवा.com ना हैल्पलाइन नंबर उपर कॉंटेक करी शतों थाइंक्यू